इस वीडियो को देखने के बाद आप जानेंगे कि अलेश्ची क्या है या क्यों पैदा होता है इसे कैसे खत्म किया जा सकता है तो आए इसे समझते हैं एक कहानी के माध्यम से एक बार की बात है एक आलसी व्यक्ति एक बहुत भीच्चू से कहता है मुनिवर मेरे पास बहुत आलस्पन है जिसकी वज़से मैं अपने जीवन में जो करना चाहता हूँ वह करने ही पाता हूँ मुझे कुछ रास्ता दिखाएं तो बहुत भीच्चू उस आदमी से पुछते हैं क्या तुम्हें पक्का विश्वास है कि तुम्हें आलस्पन है व परंतु क्या तुम्हारे पास इस बात का कोई परमान है कि तुम वाकई आलसी हो वह व्यक्ति कहता है जी मुनिवर तो बहुत भीच्चू काते हैं क्या परमान है मुनिवर मैं जानता तो हूँ कि व्यायाम करना मेरो सास्त के लिए अच्छा तो है लेकिन मैं चाह कर भी नह नहीं नहीं देता वे बहुत भीच्चु कहते हैं अच्छा तुम ऐसी आलस से परिसान हो व्यक्ति कहता है जी मुनवर बहुत भीच्चु कहते हैं परंतु क्या तुम जानते हो कि आलस होता क्या है वह व्यक्ति कहता है मैं ये तो नहीं जानता कि आलस का आर्थ क्या है अच्छी नहीं है, आले से एक भाव है, एक विचार है, जिसे जाने अंजाने में हम खुद ही पैदा करते हैं, वह वैक्ति पूछता है, परंतु वे कैसे मुनिवर? वे बहुत भीग चुकाते हैं, आले से पैदा होने के दो कारण है, पहला सारीरिक और दूसरा मानसिक, जब का उर्जा हम उसे देते हैं, या उसी तरह का बरताव करता है, शरीर के भीतर हमारे अंदर आले से का दुसरा कारण है, बेख अगर तुम तथागत बुद्ध को देखोगे, तब तुम पाओगे, कि जब वह बेखते हैं, तो उनके रीड के हड़ी, बिलकुल सीधी होती है, जब वे सोते हैं तो उनके सरीर के भीतर किसी भी आंग में कोई दबाव नहीं होता और जब वे चलते हैं तो उनके दोनों कदमों के बीच एक तालमिल नजर आता है ये जरूरी नहीं है कि कोई बुद्ध को सुनकर ही समझे अगर कोई समझना चाता है तो सिर्फ उन्हें ध्यान से देख कर भी बहुत कुछ समझा जा सकता है सालेलिक अस्तर पर आलेस से का तीसरा कारण है सुबह जल्दी ना उठना यह सुनकर वो व्यक्ति कहता है हा मुनिवर मैं सुबह जल्दी उठी ने पाता वे बहुत भीच्चुक मुस्कराते हैं और कहते हैं तुम सुबह जल्दी तभी उठ सकते हो जब तुम रात को सोने का एक सही समय निर्धारित कर लोगे पर तेक बहुत भीच्चुको अनुशासन का पालन करना होता है क्योंकि अनुशासन हमारे जीवान में संतूलन लाता है ज़्यादतर लोग अनुशासन को बुरा समझते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि अनुशासन उन्हें बांधता है जबकि असल में ये है कि अनुशासन हमें बांधता नहीं बलकि मुक्त करता है तब वो व्यक्ति पूछता है परंतु मुनिवर शुरुवात कहां से करे सही तरह से भोजन करने से सही तरह से बैठने लेटने या चलने से या सुफ़ जल्दी उठने से वो बहुत भीच्चु काते हैं शुरुवात अभी से करो जो भी तुम इस समय कर रहे हो उसे ध्यान से करो पहले तुम मन के अस्तर पर आलश्य को समझो वेसे ज़्यादा तर इस्तीतियों में मन सरीर के कारणी आलश्य पैदा करता है मानसिक आलश्य का पहला कारण है हमारे पुराने गलत विश्वास हमें लगता है कि हम पिछली बार भी नहीं कर पाएं थे, इसलिए इस बार भी हमसे नहीं होगा हम इस बात को नहीं देखते हैं कि इस बार और पिछली बार में बहुत अंतर है अब हम मानसिक तोर पर वो नहीं है जो पहले थे अब सब कुछ बदल चुका है जब हम अपने आपको काविल नहीं समझते तब आलस हम पर हावी हो जाता है दूसरा कारण है छोटी लोग वाले और आलसी लोगों का साथ देना कभी-कभी ऐसा होता है कि आलस से हमारे भीतर नहीं होता परन्तु दूसरों लोगों से वो हमारे भीतर आ जाता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम आलसी लोगों की संगती करते हैं वह व्यक्ति कहता है कि जी मुनिवर यहां एकदम सच्ते है यह बात तो मैंने भी अनुभव की है वे बहुत भीक्चु कहते हैं तीसरा कारण है मन का सपष्ट ना होना मान लो तुम एक वन में खो गए हो और साम होने वाली है तुम्हें यह नहीं पता कि तुम्हारा घर किस दिसा में है तो क्या इसी स्तिती में तुम आलसी बनकर लेट जाओगे या फिर अपने घर के तलास में निकल पड़ोगे वो व्यक्ति कहता है कि मैं घर के तलास में निकल पड़ोगा तब वो बहुत भीक्चु कहता है कि अगर खूब परियास करने के बाद भी तुम्हें तुम्हारे घर का रास्ता नहीं मिला तब तुम क्या करोगे वो व्यक्ति कहता है मैं फिर भी तलास में लगा रहूंगा क्योंकि मेरे पास उसके अलावा और कोई विकल्प ही नहीं होगा वो बहुत भीक्चू कहते हैं मनिश्य को आलस तभी पकड़ता है जब उसके पास कई विकल्प होते हैं अगर किसी के पास सिर्फ एक ही विकल्प है तो उसका मन पूरी तरह से अस्पष्ट होगा अगर तुम अभी बेयाम नहीं कर पा रहे हो तो उसका कारण तुम्हारे नजर का अस्पष्ट नहीं होना है तुम अभी भविश्ट में होने वाले रोगों को नहीं देख पा रहे हो तुम अभी उन रोगों से होने वाली पीड़ा को महसूस नहीं कर पा रहे हो वो बहुत भ तुम्हारा और चलने का मन नहीं कर रहा है, तुम्हें आलेश्य आ रहा है, तब ही तुम वहाँ देखते हो कि एक सेर तुम्हारे पीछे चला आ रहा है, तो क्या ऐसी परस्तिती में भी तुम अपने आलेश्य को लेकर वहाँ रुके रहोगे? नहीं न? तो इस बात को समझो आलेश्य तुम्हें उसी काम को करने से रोकता है जिसे करने की कोई बड़ी वज़ा ना हो वह व्यक्ति कहता है धैन्यवाद मुनिवर अब मुझे आलेश्य का सारा खेल समझ में आ गया वो बहुत भिक्चु कहते हैं मेरी एक बात हमेसा याद रखना जहां असपस्टता है या कुछ करने की बड़ी वज़ा है वहाँ आलेश्य हो ही नहीं सकता दोस्तों अगर इस वीडियो से आपको कुछ शीखने को मिला तो इसी तरह मॉटिवेशनल वीडियो पाने के लिए चैनल को जरूर से जरूर सबस्क्राइब कीजिएगा फिर मिलता हूँ कोई नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्नवाद